हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल Jacpur पे। तो आज के इस वीडियोस में हम लोग Class 9 का जो है उर्दू का सेट 2 करने वाले हैं, यानी सेट बी करने वाले हैं। इसके पहले भी सेट 1 चैनल पे अपलोड कर दिया गया है, यदि आप लोगों ने नहीं देखा है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर उसे देख सकते हैं, या नहीं तो आप अपने प्लेलिस्ट पर जाकर के भी देख सकते हैं। ठीक है, Class 9 का प्लेलिस्ट बना है उर्दू का भी और अदर सब्जेक्ट का भी, तो आप लोग वहां जाकर के भी इसका सेट 1 देख सकते हैं। ठीक है, तो चलिए ज़्यादा बातें ना करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर हिंदी, उर्दू, इंग्लिश, मैथ्स सभी विषयों की तैयारी कराई जाती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, सबसे पहले जो आप लोगों को यहाँ पर कुछ इंस्ट्रक्शन दिया गया है, इस इंस्ट्रक्शन को आप लोगों को पढ़ लेना है। ठीक है, पढ़ने के बाद जो यहाँ से जो है आप लोग सेक्शन ए है, यहाँ पे कुछ पैसेज टाइप का दिया गया है, इसको भी बढ़िया से पढ़ लीजिएगा। यहाँ से पढ़ने के बाद कुछ क्वेश्चन आपका यहाँ पे निकल कर आ रहा है, यहीं से आप लोगों को सवाल यहाँ से पूछा गया है। ठीक है, तो सवाल में आपसे क्या पूछ रहा है ये ध्यान देने वाली बात है। सवाल में पूछ रहा है हॉकी का खेल, हॉकी का खेल किस नाम से शुरू हुआ था। तो जो हॉकी का खेल था वो किस नाम से शुरू हुआ था, यही आपको पूछ रहा है। तो हॉकिट किस नाम से शुरू हुआ था, हॉकिट। ठीक है, देखिए अब यहाँ पर इसको याद रखने का यही ट्रिक है, ये हा से स्टार्ट हुआ है तो यहाँ भी हा से स्टार्ट हुआ है। ठीक है, बा पा सा इस सबसे स्टार्ट नहीं होगा, हा से स्टार्ट हुआ है तो हा से स्टार्ट हुआ है तो आपको हॉकिट याद रखना है। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा हॉकी का खेल पहले कहाँ खेला गया। तो हॉकी का खेल जो है सबसे पहले कहाँ खेला गया था, यही आपसे पूछ रहा है। तो ये कहाँ पे खेला गया था, फ्रांस में खेला गया था। हॉकी का खेल सबसे पहले कहाँ खेला गया है, फ्रांस में खेला गया है। नेक्स्ट है हमारा अगला सवाल है, हिंदुस्तान में पहला हॉकी क्लब कहाँ पे कायम हुआ था। तो हिंदुस्तान में जो पहला हॉकी क्लब कहाँ पे खोला गया था, यही आपसे पूछ रहा है। तो हिंदुस्तान का जो पहला हॉकी क्लब खोला गया था वो कलकत्ता में खोला गया था। ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब है। अगला सवाल है हमारा, हॉकी खेल में खिलाड़ियों की तादाद कितनी मुकर्रर की गई थी। तो हॉकी खेल में खिलाड़ियों की जो तादाद थी वो कितनी मुकर्रर की गई थी, इसका जवाब आपको देना है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा 11, यानी कि एलेवेंथ प्लेयर होते हैं किसमें, हॉकी खेल में। नेक्स्ट है हमारा, हॉकी का खेल आ, के मैदान की लंबाई कितनी होती है। तो हॉकी के खेल की जो मैदान की लंबाई होती है वो 91 मीटर होती है। कितनी होती है, 91 मीटर होती है। ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। अगला सवाल है हमारा, देखिए सवाल में क्या कह रहा है, दर्जा ज़ैल दरख्वास्त को गौर से पढ़ें और खाली जगह को दिए गए मुनासिब अल्फाज से भरना है। तो ये दरख्वास्त है, एप्लीकेशन है, एप्लीकेशन को जो है आप लोगों को भरना होगा। ठीक है, तो एप्लीकेशन में क्या भरना है, कैसे भरना है, इसको ज़रा सा हम लोग देख लेते हैं। यहाँ पे देखिए बखिदमत जनाब डैश, ठीक है, तो यहाँ पे 6 नंबर में क्या भरना है, 7 नंबर में क्या भरना है, इसके ऑप्शन में आ जाते हैं हम लोग। ठीक है, 6 नंबर को ऑप्शन में देख लीजिए। तो 6 नंबर का जो ऑप्शन में आप लोगों को भरना है, तो हेड मास्टर को ये लिखा गया है ख़त, तो आप लोगों को वहाँ पे हेड मास्टर भरना है, यानी 6 नंबर में आपको यहाँ पे भरना होगा हेड मास्टर। क्या भरना होगा, हेड मास्टर भरना होगा। अगर हम 7 नंबर की बात करते हैं, अर्ज़ यह है कि, डैश आपके स्कूल में नौवीं जमात में पढ़ता हूँ। तो कौन पढ़ता हूँ? डैश। तो सातवां नंबर का ऑप्शन में अगर आप जाएंगे तो सातवां नंबर के ऑप्शन में आप देख पा रहे हैं मैं, मैं पढ़ता हूँ। कौन पढ़ता है? मैं पढ़ता हूँ, ठीक है। उसके बाद अगर हम आठवें नंबर में जाएंगे तो आठवें नंबर में कह रहा है मेरे वालिद डैश प्राइवेट फर्म में आ, मौलवी हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या भरेंगे आठवां नंबर में, तो आठवें नंबर के ऑप्शन में जाइए आप लोग, ठीक है। तो आठवें नंबर के जैसे ही ऑप्शन में जाएंगे तो वहाँ पर आपको दिख जाएगा एक, क्या दिख जाएगा? एक, ठीक है, इसको भर देंगे। नौवें नंबर में देखिए कहाँ पे आपसे मुदबाना डैश है कि मेरी फीस डैश फरमाए, ठीक है। तो नौ नंबर में, नौ नंबर के ऑप्शन में अगर आप चेक करेंगे तो नौ नंबर के ऑप्शन में जो हो जाएगा आपका गुजारिश हो जाएगा, है ना। क्या है? गुजारिश है। यहाँ पर भी गुजारिश है लेकिन इसका स्पेलिंग गलत है, इस पर ध्यान मत दीजिएगा, ऑप्शन नंबर बी पे ध्यान देना है, ठीक है। नेक्स्ट है दसवां नंबर में क्या करना है, तो दसवां नंबर में आप लोगों को माफ़ करवाने के लिए कहा गया था, तो आप लोगों को वहाँ पे फीस माफ़ करवा लेना है, देख लीजिए, है ना, फीस माफ़ फरमाए, है ना। दसवां नंबर में क्या हो जाएगा? फीस माफ़ फरमाए, ठीक है। नेक्स्ट है, चलिए ग्यारहवें नंबर सवाल पे चलते हैं। अब सवाल नंबर ग्यारह में देखिए क्या लिखा गया है, मुल्किया तरन्नुम ज़ैल में से क्या है, ठीक है। तो इसका बताना है आंसर आपको, तो इसका सही जवाब हो जाएगा खिताब। क्या हो जाएगा? खिताब, ठीक है। ऑप्शन नंबर बारह में देख, क्वेश्चन नंबर बारह में देखिए, वह इसमें जो ना खुद किसी से निकला हो और ना कोई दूसरा अल्फाज इससे निकले उसे क्या कहते हैं। वह इसमें जो ना खुद किसी से निकला हो और ना कोई दूसरा अल्फाज इससे निकले तो उसको क्या कहते हैं, तो उसको हम लोग इसमें जामत कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा दोपहर ज़ैल, है ना, दोपहर ज़ैल में से किस इसमें नकरा की मिसाल है, ठीक है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, इसमें ज़र्फ़, इसमें ज़र्फ़ ज़मा की, इसमें ज़र्फ़ ज़मा की, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर चौदह, देखिए शायर असल नाम के अलावा वह जो मुख्तसर सा नाम रखता है उसको क्या कहते हैं। शायर जो है क्या है, शायर का नाम देखिएगा छोटा छोटा मुख्तसर नाम होता है, वो अलग नाम रखता है, उसको क्या कहते हैं, ठीक है। तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, ठीक है ना, उसको हम लोग लक़ब कहते हैं। क्या कहते हैं? लक़ब कहते हैं। क्या कहते हैं? लक़ब कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, वह इसमें जो किसी और, वह इसमें जो किसी और किसी औज़ार और हथियार के नाम को जाहिर करता है क्या कहलाता है, है ना। औज़ार और हथियार के नाम को जाहिर करेगा क्या कहलाएगा, तो उसे हम लोग इस्म आला कहेंगे, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा वह इसमें जो, वह इसमें जिससे किसी खास चीज़, शख्स या जगह का नाम समझा जाए क्या कहलाता है, ठीक है। वह इसमें जिससे किसी खास जगह या चीज़ का नाम समझा जाए क्या कहलाएगा, तो वो कहलाएगा आपका इसमें मॉर्फा। क्या कहलाएगा? इसमें मॉर्फा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 16 है, मुहावरा हाथ साफ करने का माने क्या है? तो हाथ साफ करने का जो माने होता है वो है चोरी करना। हाथ साफ करने का माने क्या हो जाएगा? चोरी करना। नेक्स्ट है हमारा, ज़ैल में से फ़ौज की जमा क्या है? तो फ़ौज का आप लोगों को जमा बताना है, यानी कि बहुवचन में आपको बताना है। ठीक है, तो इसका फ़ौज के जमा हो जाएगा अफवाज, फ़ौज का अफवाज। ठीक है, मुहावरा कान पकड़ना का माने क्या होगा? मुहावरा कान पकड़ने का जो माने आपको बताना है, तो मुहावरा कान पकड़ने का माने हो जाएगा तौबा करना। क्या हो जाएगा? तौबा करना। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 20, ज़ैल में से मुलाजिम की जमा क्या है? तो मुलाजिम की जमा आप लोगों को बताना है, तो मुलाजिम की जो जमा हो जाएगा वो हो जाएगा मुलाजमीन। मुलाजमीन, मुलाजिम की जमा क्या हो जाएगा? मुलाजमीन हो जाएगा। ठीक है, अगला है हमारा सेक्शन बी है, इसमें इसको आप लोगों को पढ़ना है ध्यान से। पढ़ने के बाद सवाल के सवाल नंबर 21 में देखिए क्या कह रहा है कि मंदरजा बाला इक़्तिबास किस सबक से लिया गया है, यानी ये जो पैसेज आप लोगों को दिया गया था इसमें आप लोगों को बताना है ये किस सबक से लिया गया, तो ये गुजरा हुआ ज़माना से लिया गया है। ठीक है, तो उसके बाद है ज़ैल में से इक़्तिबास के मुसन्निफ़ कौन है, तो इसका राइटर कौन है आपको बताना है क्वेश्चन नंबर 22 में, तो इसका राइटर है आपका सर सैयद अहमद खां। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर 23। देखिए दुनिया में कौन सी चीज़ें इख्तियार तक जारी रहती है, आखिर तक जारी रहती है। दुनिया में कौन सी चीज़ें आखिर तक जारी रहती है बताना है, तो इसका सही जवाब हो जाएगा भलाई। भलाई जो होता है वो दुनिया में आखिर तक जारी रहती है। क्वेश्चन नंबर 24 को ध्यान से देखिएगा, मादी चीज़ें चीज़ें चंद रोज़ा में क्या हो जाएगी, मादी चीज़ें चंद रोज़ा में क्या हो जाएगी, तो इसका सही जवाब आपका हो जाएगा आ, क्या हो जाएगी, फ़ना हो जाएगी। क्या हो जाएगी, फ़ना हो जाएगी, option number C. Question number 25 है हमारा, तशखीर के माने क्या है, है ना, तशखीर के माने क्या है, आप लोगों को जवाब देना है। तो तशखीर के माने हो जाएंगे ऑप्शन नंबर बी लालच। क्या हो जाएगा, लालच, ऑप्शन नंबर बी। चलिए नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर, इसको पढ़ लीजिएगा आप लोग जो आप लोगों को दिया गया है। उसके बाद 26 में आपके मंदरजा इस्तिआर का ताल्लुक़ किस सिनफ़ से शायरी से है, यानी शायरी का नाम बताना है आपको, गज़ल है, नज़म है, रुबाई है या फिर आ, <clears throat> क्या है ये। ठीक है, तो इसका सही जवाब आपका हो जाएगा ये क्या है, एक नज़म है। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा 27, मंदरजा बाला इस्तिआर किसने लिखी है, यानी कि ये जो आपको ऊपर लिखा गया था वो इसका राइटर कौन है। ठीक है, तो देख लीजिएगा राइटर ये बार बार पूछ रहा है, तो आप लोग राइटर की प्रिपरेशन अच्छे से करें। मोहम्मद इकबाल इसका राइटर है। ठीक है, याद रखेंगे। अगला सवाल है हमारा कि शायर ने किस बात की तरफ इशारा किया है, तो शायर ने जो है वो किस बात की तरफ इशारा किया है, तो ये हो जाएगा हमारा तालीम की तरफ। किसकी तरफ इशारा किया है? तालीम की तरफ इशारा किया है ना। ऑप्शन नंबर डी इसका सही जवाब होगा। नेक्स्ट है हमारा ट्वेंटी नाइन। ट्वेंटी नाइन में दर्जा ज़ैल में से किस वजह का आ, किस वजह कर कारीगरों के काम चलते हैं, है ना, किस वजह से कारीगरों के काम चलते हैं? इसका सही जवाब हो जाएगा तालीम। किस वजह से चलते हैं? तालीम की वजह से, ठीक है। हुए बंदर हुए बंद दरवाजे घरों के, इसके क्या मुराद हैं? आपको बताना है। हुए बंद दरवाजे घरों के, इसके क्या मुराद हैं? काम ना मिलना, ठीक है, काम ना मिलना इसका मुराद होगा कि आप सभी दरवाजे बंद हो गए हैं, इसके काम नहीं मिलेगा, ठीक है। अगला है हमारा दर्जा ज़ैल सवालात के जवाब आप लोगों ने। सर सैयद का असल नाम क्या था? तो सर सैयद का जो असल नाम था वो था अहमद खां, ठीक है। काफ़ी इंपॉर्टेंट सवाल है, ये एग्ज़ाम में पूछा जा सकता है। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू देख लीजिए। सर सैयद अहमद खां ने जेल में से किसे आ, यूनिवर्सिटी को कायम किया? किस यूनिवर्सिटी को कायम किया था सर सैयद अहमद खां ने? आपको बताना है कि सर सैयद अहमद खां ने किस यूनिवर्सिटी को कायम किया था। तो इसका सही जवाब हो जाएगा अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी को, ठीक है। अगला है हमारा थर्टी थ्री, बरस की आखिरी रात को कौन रो रहा था? तो बरस की आखिरी रात को कौन रो रहा था? Thirty three option number C है यहाँ पे, बूढ़ा। बरस की आखिरी रात को कौन रो रहा था? बूढ़ा रो रहा था। चारपाई का तालीम किस सिनफ अदब से है? तो चारपाई का जो तालीम है वो कौन सा तालीम है आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर है, ठीक है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा आपका अफसाना। क्या हो जाएगा? अफसाना हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा थर्टी फाइव, अब्बासी कौन थी? अब्बासी कौन थी आपको बताना है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, अस्तानी थी। कौन थी? अस्तानी थी। ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब है। नेक्स्ट हमारा नज़्म एक आरज़ू किसने लिखी है? तो नज़्म एक आरज़ू जो है वो लिखी है आपका ऑप्शन नंबर सी इकबाल। किसने लिखी है? इकबाल ने लिखी है। नज़्म एक आरज़ू किसने लिखी है? इकबाल ने लिखी है। आपके जो थर्टी सेवन नंबर सवाल है, जिस नज़्म में रदीफ़ और काफ़िया की पाबंदी ना हो मगर इसके तमाम मिसरे बराबर हों, इस नज़्म को क्या कहते हैं? ठीक है, थर्टी सेवन, तो इसका सही जवाब आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, है ना, मुआरा नज़्म, मेरा नज़्म, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा थर्टी एट, थर्टी एट को ध्यान से देखें। ये सवाल है गज़ल के लुगवी माने क्या हैं? गज़ल के लुगवी माने क्या हैं? तो औरतों से बातें करना। गज़ल के लुगवी माने हो जाते हैं औरतों से बातें करना। थर्टी नाइन सवाल है हमारा, गज़ल में रदीफ़ क्या है? तो गज़ल में जो रदीफ़ होती है वो है हम अल्फाज लफ्ज़। जो हम अल्फाज लफ्ज़ होते हैं वही लफ्ज़ गज़ल में क्या होता है? रदीफ़ होता है।
फोर्टी नंबर सवाल है हमारा, इश्क आँखों में कब ना आता है, लहू आता है जब नहीं आता है, ये शेर किस शायर ने लिखा है? शायर का नाम बताना है, तो इसका शायर हो जाएगा मीर। किस शायर ने लिखा है? तो मीर शायर ने लिखा है। तो उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा है। वीडियो अच्छा लगा तो जल्दी से लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर यदि पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सभी का मॉडल सेट आपको प्लेलिस्ट पे मिल जाएगा, हिंदी उर्दू इंग्लिश में, तो आप तो आप जाकर देख सकते हैं, अपने प्रिपरेशन को अच्छी प्रकार से कर सकते हैं। तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। व्हाट्सएप ग्रुप के साथ जुड़ना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम और व्हाट्सएप का लिंक मिल जाएगा, आप वहां से हमसे जुड़ सकते हैं। Thank you.